इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते, किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड एफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी। सिनोड 10 टैबलेट एक दवा है जिसका इस्तेमाल उच्छ रक्चाप, उच्छ रक्चाप के इलाज के लिए किया जाता है। स्थिती की गंभीरता पर निर्भर करता है। आप इसे दिन के किसी भी समय भोजन के साथ या बिना ले सकते हैं लेकिन बहतर होगा कि इसे हर दिन एक ही समय पर ले। जब तक आपके डॉक्टर ने सलाह दी हो तब तक इसे लेते रहें। इस दवा को अपने आप बंद न करें। भले ही आप अच्छा महसूस करें क्योंकि उच्छ रक्चाप के अकसर कोई लक्षन नहीं होते हैं। इस से किसी भी अचानक होने वाले स्पाइक की पहचान करना मुश्किल हो जाता है और यदि आप इसे लेना बंद कर देते हैं तो आपकी स्थिती और खराब हो सकती है। नियमित व्यायाम के साथ सक्रिय रहना, अपना वजन कम करना और स्वस्था हार खाने से भी आपके रक्चाप को नियंतरित करने में मदद मिलेगी। इस दवा को लेते समय अपने डॉक्टर की सलाह का पालन करें। सबसे आम साइड इफेक्ट्स में धकान, एडिमा, पैरों में सूजन, नींडाना, चक्कराना, निस्तबधता, दिल की असामान्य धरकन, धरकन और सिरदर्द शामिल हैं। अपने चिकित्सक से परामर्ष करें यदि इन में से कोई भी आपको परिशान करता है या दूर नहीं जाता है। समूह की अन्य समान दवाओं की तुलना में पैरों या टेखनों में सूजन और धरकन जैसे दुश्प्रभाव गंभीरता में कम होते हैं। अध्ययनों से पता चला है कि यह गुर्दे पर भी सुरक्षात्म प्रभाव डालता है। इसे लेने से पहले अपने डॉक्टर को बताएं कि क्या आपको लीवक, किड्नी या दिल की कोई समस्या है। गर भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को भी इस दवा को लेने से पहले अपने डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए। लाइक करें। और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें। और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।